हेलो एवडिवान नमस्कार हमारे यूट्यूब चैनल में आपका हर दिख स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो में हम जानेंगे साल 2023 में दिपावली कब है 12 नुमंबर को या 13 नुमंबर को साथ में जानेंगे लक्ष्मी गनेश की पूजा का श्यों मोहरत पूजा विदी औ और मा लक्ष्मी और गनेश जी का प्रिये भोग और इस दिन की जाने वाले खास उपाई दोस्तो दिवाली की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं लक्ष्मी जी का स्वागत करने के लिए लोग तैयार हैं चार दिन बाद दिपावली का महा पर मनाया जाएगा पंचांग के दिवाली के दिवाली के दिवाली का ऐसा त्योहार है जिसके दूम पूरे देश में दिखाई देती हैं पांच तिवस्ये इस त्योहार की शुरुवात धन तेरस से होती है और इसका समापन भाई दोज के साथ होता है ऐसा मानजाता है कि दिवाली के दिन परदोश काल में लक्श्मी गनिश के पूजन से हमारे घर में सुक समरिद्धी का वास होता है और हर काम में सफलता प्राप्त होती है कामियाबी मिलती है हर साल की तरह इस साल भी दिपावली कितनी तारीक को है इस बात को लेकर कनफ्यूजन बना हुआ है तो ये कनफ्यूजन दूर करेंगे आज की वीडियो में हम जानेंगे साल 2030 में नमंबर मिद्धी वाली कब की है लक्षमी गिनेश परदोशकाल पूजा का शुमोहुरत पूजा विदी और लक्षमी गिनेश का अपरिये भोग और मंत्र तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक खास बात दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नई आए हैं और पहले बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजे ताकि आने बली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले और जिनोंने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दिया है यानि कि अपना प्यार इस चैनल को दिया है उनका दिल से आभार बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों इसी तरह मेरे चैनल के साथ जुड़े रहेगा और अपना प्यार हमें देते रहेगा पीडियो को अंततक जरूर देखेगा ताकि कोई भी जानकारी छूट ने जाए क्योंकि आदिये दोरी जानकारी से पूरा लाव नहीं मिलता है इसलिए हमाई साथ अंततक बने रहेगा तो आज़े शुरू करते हैं दोस्तो दिवाली की तययारियों शरू हो चुकी है हिंदू धर्म में दिपावली प्रमुक्त यहारों में से एक है और देश भर में बड़े धूम धाम से दिवाली मनाई जाते है हर साल कार्तिक माह की अमावस्य अतिति को दिवाली का उच्सव मनाई जाता है इस दिन शाम को लक्ष्मी गनेश, भगवान राम, माता सीता, माता सरस्वती और हनुमान जी की पूजा की जाती है सनातिन धर्म में दिपावली पर्व को सुक्स मृद्धी का पर्तिक माने जाता है दिवाले के दिन घर की साफ सफाई और सजावट करने के साथ-साथ लक्ष्मी गनेश के पूजन से धन धुलत और घर में धन का आगमन होता है, बरकत होती है और घर में मालक्षमी का वास होता है जिससे परिवार के सदस्यों को कभी भी धन की तंगी का सामना नहीं करना पड़ता है पौराणी कथाओं के अनुजार ऐसा माले जाता है कि इसी दिन प्रभु शिरी राम की लंका पर विजे प्राप्त करके अयोध्या वापस लोटे लिए और इसी खोशी में अयोध्या वासियों ने राम और सीतर जी के स्वागत में दीपक चलाकर परसनता व्यक्त के लिए विज्ञानिक मत यह है कि कार्तिक मास में सूर्य अपनी स्थिति में बदलाव करते हैं और इसी के चलते दिन छोटे और राते बड़ी होने लगती हैं आई जानते हैं साल 2023 में दिवाली कव की है और पूजा का शो महरत किया है अमावस्यति थी 12 नमबर दुपहर को 12 बच के 44 मिनट पर शुरू होगी अमावस्यति थी समापत होगी 13 नमबर को दुपहर के 2 बच के 56 मिनट पर दिवाली के दिन परदोश काल में पूजन करने की माननीता है इसलिए साल 2023 में दिपावली कपर 12 नमबर रविवार को मनाये जाएगा दिवाली के दिन लक्षमी गिनेश की पूजा वरिशव काल का जो शुब महुरत है वो 12 नमबर को शाम के 5 बच के 49 मिनट से शाम के 7 बच के 35 मिनट तक है और परदोश काल पूजा महुरत है शाम के 5 बच के 29 मिनट से रातरी के 8 बच के 8 मिनट तक आईए जानते हैं दिपावली के दिन लक्ष्मी पूजन की विदी दोस्तो ऐसा मानने चाहते हैं कि दिवाली की रात भगवान शिरी राम 14 वर्ष के वनवास के बाद अयोध्य लोटे थे जिस कारण उनके आने की खुशी में पूरे राज्य को दीपों से सजाए गया था तो वही ऐसी माननिता अभी है कि इसी दिन मानलक्ष्मी धर्ती पर अवद्रित होती हैं जिस कारण परदोश काल में मानलक्ष्मी के स्वागत के लिए हर जगे दीप जलाए जाते हैं दिवाली के दिन परदोश काल में पूजस्थल पर एक साफ चौकी पर लाल वस्तर बिचा कर लक्ष्मी गिनेश की प्रतिमा स्थापित करें और यनकी घर के इशान कौन यनकी जो उत्तर दिशा होती हैं वहाँ पर एक छोटी चौकी पर लाल कपड़ा बिचाएं लक्ष्मी गिनेश की प्रतिमन स्थापित करें सबसे पहले गनीश लक्ष्मी का आच्छमन करें फिर गंगा जल में पानी मिला कर गनीश जी को शनान कराएं इसके बाद लक्ष्मी जी को शनान कराएं और इसके बाद उजर स्थल में जल से भरे कलश रखें कलश के अंदर एक सिक्का, सुपारी, गेंदे की फूल और अक्षत डाले कलश पर आम या अशोग के पांच पत्ते भी लगाए अब कलश को एक छोटी से थाली से ढखे जिसके उपर चावल रखते अब सबसे पहले पूज़स्थल पर गी के दीपक जलाए और प्रतिमा को तिलग करें यानकि गनेश जी को तिलग करें मालक्षमी को तिलग करें और सभी पूज़न समगरी जैसे की खील, बताशे, पंचमिवा, गुर, फल, फूल, मिठाई मालक्षमी जी को कमल का फूल और कॉड़ियां भी जरूर अर्पित करें अब मातर लक्षमी के मंत्रों का जाप करें और श्री सुक्त का पाठ भी करें दिपाबली पर महालक्षमी पूज़न के बाद अपनी तिजोरी और भाही खाते की पूज़ा भी जरूर करनी चाहिए इसलिए इन्हें भी तिलक करें, पूजा करें, इसके बाद लक्ष्मी गनीश जी की कथा सुनें और फिर आरती करें पूजा के बाद घर के सभी कोनों में दिये जलाएं और इस दिन मा लक्ष्मी और गनीश जी को उनका प्रीव भोग लगाएं मा का प्रीव भोग है यानकी मा लक्ष्मी को खीर बहुत प्रीए हैं इसलिए दिवाली के दिन भोग के लिए खीट जरूर वनें इसके इलावा दिपावली पूजा में आप सिंगाडा, अनार, नारियल, पानका पत्ता, हलवा और मखाने का भोग भी लगा सकते हैं सबी चीजे मा लक्ष्मी को प्रीए हैं इस दिन माता लक्ष्मी को सफेद और गुलावी रंग की मिठाई अरफित कर सकते हैं और गनेश जी को मौती चुगर के या फिर बेसन के लड़ू या फिर पीले मोदक का भोग लगा सकते हैं इस दिन आप मालक्ष्मी को परसंद करने के लिए उनके प्रीय मंत्रों का जाप करें मालक्ष्मी का बीज मंत्र है ओम हरीम श्रीम मालक्ष्मी भ्यो नमय फिर से सुन लिजे ओम हरीम श्रीम लक्ष्मी भ्यो नमय और गनेश जी का बीज मंत्र है ओम गंगन पते नमा इसके लावा आज के दिन लक्षमी गनेश के पूजा की साथ साथ धन के देवता कुवेर देव की पूजा भी जरूर करनी चाहिए दोस्तो दिपावली के शाम के समिछ जब लक्षमी पूजा होगी उसी दोरान पाच राजियों का निर्मान भी होगा इसके लावा आयोश मान सोभाग्ये और महलक्षमी योग भी बनेगा इस तरह से दिपावली आठ शुब योगों में मनाई जाएगी दिपावली पर इस तरह के शुब योगों का काफी शुब और सुख समिलती मंगल कामना और आयोश मान सोभाग्ये योग का निर्मान होगा दोस्तो दिवाली के दिन लक्षमी पूजन में आप एक बात का ध्यान रखेगा कि लक्षमी जी की प्रतिमा हमेशा गनेश जी के दाहिनी योग रखें गनेश लक्षमी के साथ ही साथ मासरस्वती कुवे देव और महाकाली की चित्रिया प्रतिमा की पूज़ा जरूर करें ऐसा करना शुब माने जाता है इसके लावा दिवाली के दिन एक बात का ध्यान रखें कि किसी को भी ना तो उधार दें और ना ही उधार लें क्योंकि इस दिन किसी को उधार देना या किसी से उधार लेना शुब नहीं माना जाता है तो आज के लिए बस इतना ही उमीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो ये अच्छा लगा हो ये जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक के बटन को प्रेस कर दीजे वो नीला हो जाएगा दोस्तो वीडियो लाइक करने में पैसे खर्च नहीं होते हैं आपके लाइक से हमारा मोटिवेशन अप होता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और इस जानकारी को आगे बढ़ाकर अपनी फैमिली में अपने फ्रेंड्स में ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कर दीजे ताकि औरों को भी इससे लाप राप थो और अगर आपका कोई प्रेश्ण है या कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलेंगे नए जानकारी के साथ तब तक आप खुश रहें और स्वस्त रहें अपना खियाल रखें और अपनों का भी खियाल रखेगा जैश्रीहरी हर हर महादेव मेरे सबी व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स को दिपावले की हारदिक शुप काम नए